Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे गणित के महत्वपूर्ण प्रश्नों की, उन प्रश्नों की जो आपके ग्रुप डी के एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला प्रश्न है आपका, एक पुस्तक का मूल्य पाँच सौ रुपये है तथा उसका विक्रय मूल्य तीन सौ रुपये है। विक्रय मूल्य आपको दे रखा है तीन सौ रुपये है, तो दुकानदार को कितने प्रतिशत की हानि हुई? बहुत ही अच्छा प्रश्न है दोस्तों, लाजवाब। देखिए हानि पूछ रहा है कितने प्रतिशत की हानि हुई, तो हानि हमको क्या निकालना है, हानि प्रतिशत निकालना है। तो हानि प्रतिशत कैसे निकालते हैं, हमको हानि निकालनी है तो हानि लिखेंगे, बटे में क्या लिखेंगे, क्रय मूल्य। ठीक है, बटे में क्या, क्रय मूल्य गुने कितना, सौ। ठीक है, हानि प्रतिशत निकल के आएगी। लाभ निकालते हैं तो यहाँ पर लाभ निकलते लिखते हैं, हानि निकालते हैं तो यहाँ पर हानि। क्लियर है इतनी बात। अब देखिए यहाँ पर पाँच सौ रुपये की चीज़ है, ठीक है, पाँच सौ रुपये की चीज़ है और उसका विक्रय मूल्य कितना है, तीन सौ रुपये। मतलब पाँच सौ रुपये की चीज़ को हमने तीन सौ रुपये में बेच दिया तो हमें हानि कितने की हुई, दो सौ रुपये की। तो हमें हानि पता चल गई दो सौ रुपये की है। बट्टे में क्रय मूल्य, क्रय मूल्य हमको कितना दे रखा है, पाँच सौ रुपये दे रखा है, तो पाँच सौ लिखेंगे और गुने कितना है सौ, तो यहाँ पर हम सौ लिख देंगे, आंसर आएगा। देखिए मैं यहाँ पर दो जीरो से सीधा सीधा ये दो जीरो कटा दूंगा, ठीक है, और पाँच से कटाऊंगा मैं सौ को तो कितनी बार में कटेगा, बीस बार में कटेगा, और दो कमल पे बीस से करूंगा तो कितना निकल के आ जाएगा ये चालीस प्रतिशत। तो हम क्या निकाल रहे थे दोस्तों, हानि निकाल रहे थे। हानि कितनी की निकल के आएगी, चालीस परसेंट की, और चालीस परसेंट आपको डी ऑप्शन में मिल जाएगा। ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। उम्मीद करूंगा कि इतना ज़बरदस्त प्रश्न आप बहुत आसानी से सीख गए होंगे। बहुत ही ज़बरदस्त क्वेश्चन है ग्रुप डी एग्जाम के लिए। ठीक है दोस्तों, सभी के समझ में प्रश्न उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे से आ गया होगा, किसी को भी समस्या नहीं होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक घड़ी को दो सौ रुपये में बेचने पर बीस परसेंट की हानि होती है, तो घड़ी का क्रय मूल्य क्या है? भाई क्रय मूल्य अपने आप में जो भी होगा हंड्रेड परसेंट होगा, चाहे दस हो, पच्चीस, सौ, चालीस, कितना भी रुपया क्यों ना हो, वो अपने आप में हंड्रेड परसेंट होता है क्रय मूल्य। अब हंड्रेड परसेंट की चीज़ को क्या होता है, बीस परसेंट की हानि पर बेचता है। ठीक है, दो सौ रुपये में बेचा तो क्या हुआ, बीस परसेंट की हानि। इसका मतलब सौ में से उसने बीस परसेंट की हानि पर बेचा। अब देखिए सौ परसेंट की चीज़ को जब वो बीस परसेंट की हानि पर बेच रहा है, इसका मतलब कितने में बेच रहा है वो, अस्सी परसेंट में। परसेंट में बेच रहा है अस्सी में और रुपए में बेच रहा है दो सौ में, तो अस्सी परसेंट बराबर कितने की हो जाएगा, दो सौ रुपये की हो जाएगा। ठीक है, अस्सी परसेंट बराबर दो सौ की हो जाएगा। आपसे प्रश्न पूछ रहा है तो घड़ी का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब हंड्रेड परसेंट का मान।
अस्सी परसेंट बराबर दो सौ, तो हंड्रेड परसेंट का मान पूछा है, कैसे निकालेंगे? दो सौ, ये अस्सी कहाँ जाएगा बटे में, सौ परसेंट का मान पूछ रहा है तो सौ से कर देंगे आप मल्टीप्लाई, आपका प्रश्न का आंसर आ जाएगा। ठीक है, देखिए यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जीरो से ये जीरो कटा दूंगा। ठीक है, अब मैं चार से से भी कटाऊंगा, दो बार में कटेगा, और चार से से भी कटाऊंगा, ये पाँच बार में कट जाएगा। अब मैं दो से सौ को कटाऊंगा तो ये पचास बार में कटेगा, और पाँच पच्चीस कितना हो जाएगा, पच्चीस, एक ही जीरो, दो सौ पचास। तो घड़ी का जो क्रय मूल्य है वो कितना है, दो सौ पचास रुपये है। दो सौ पचास आपको मिलेगा सी ऑप्शन में। ये भी आपके प्रश्न का सही आंसर मिल गया। समझ में आ गई दोस्तों बात, बहुत ही अच्छे प्रश्न है ग्रुप डी एग्जाम के लिए। उम्मीद करता हूं कि सभी की समझ में प्रश्न अच्छे से आ गया होगा। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक कुर्सी को सात सौ रुपये में बेचने पर चालीस परसेंट का लाभ होता है, तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या है? वस्तु का जो भी क्रय मूल्य होगा अपने आप में हंड्रेड परसेंट होगा, चाहे जितना भी हो, हंड्रेड परसेंट। ठीक है, अब होता क्या है कि एक कुर्सी का जो क्रय मूल्य अपने आप में हंड्रेड होगा, उसको सात सौ रुपये में बेचने पर क्या हुआ, चालीस परसेंट का लाभ। मतलब सौ परसेंट की इस चीज़ को हमने क्या किया, चालीस परसेंट के लाभ पर बेचा, चालीस परसेंट के लाभ पर बेचा। अब सौ परसेंट की चीज़ को चालीस परसेंट के लाभ पर बेचेंगे, इसका मतलब कितने बेचेंगे, एक सौ चालीस परसेंट में बेचेंगे। कितने में बेच रहे हैं, एक सौ चालीस परसेंट में, और रुपए में कितने बेच रहे हैं, सात सौ रुपये में बेच रहे हैं। ठीक है, तो एक सौ चालीस परसेंट बराबर सात सौ। आपसे पूछ रहा है वस्तु का क्रय मूल्य, क्रय मूल्य मतलब हंड्रेड परसेंट का मान, भाई एक सौ चालीस परसेंट का मान सात सौ है, आपसे पूछ रहा है हंड्रेड परसेंट का मान, तो कैसे निकालेंगे, हंड्रेड का मान सात सौ, एक सौ चालीस कहाँ जाएगा बटे में, गुने कितना सौ। जीरो से जीरो कटेगा, चौदह पच्चीस सत्तर कटेगा, पाँच का मल्टीप्लाई सौ में कितना आ जाएगा, पाँच सौ। ये आपके प्रश्न का आंसर आ गया। तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या है दोस्तों, पाँच सौ रुपये है, पाँच सौ रुपये दे रखा है बी ऑप्शन में। ये हो गया आपके प्रश्न का बिल्कुल सही आंसर। सबकी समझ में बात बहुत अच्छे तरीके से दोस्तों आ गई होगी। अब देखेंगे अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक साइकिल को आठ सौ रुपये में बेचने पर बीस परसेंट की हानि होती है, वह इसे किस मूल्य पर बेचे कि उसे बीस परसेंट का लाभ हो। देखिए, पहले तो हम बात करते हैं कि वस्तु का कोई ना कोई हंड्रेड परसेंट क्रय मूल्य होगा, कोई ना कोई वस्तु का हंड्रेड परसेंट क्रय मूल्य होता है। उस हंड्रेड परसेंट की चीज़ को क्या हुआ, आठ सौ रुपये में बेचा तो बीस परसेंट की हानि हुई। इसका मतलब सौ परसेंट की चीज़ को क्या बेचा, बीस परसेंट की हानि पर। भाई बीस परसेंट की हानि पर बेच रहे हैं, सौ की चीज़ को बीस की हानि पर बेच रहे हैं, इसका मतलब कितने बेचेंगे, अस्सी परसेंट में बेचेंगे। और रुपए में कितना बेच रहा है वो आठ सौ में, तो अस्सी परसेंट बराबर कितना हो गया, आठ सौ। ठीक है, हम क्या करेंगे, सौ परसेंट का मान निकालेंगे। तो सौ परसेंट का मान कैसे निकालते हैं आप जानते हैं कि आठ सौ बटे में कितना हो जाएगा, ये 80 हो जाएगा, और 100% का मान निकालते हैं 100 हो जाएगा। इससे क्या निकल के आ जाएगा, जो वस्तु का क्रय मूल्य होगा वो निकल के आ जाएगा। लेकिन प्रश्न में एक और कंडीशन दी गई है, वो ये है कि वह इसे किस मूल्य पर बेचे कि उसे 20% का लाभ हो जाए। अब ये तो हो गया आपका क्रय मूल्य 100% का मान, इसे क्या करना है, 20% के लाभ पर बेचना है। तो 20% के लाभ पर बेचेंगे तो इसका मतलब क्या है, 100 की चीज़ को 120 में बेचेंगे, डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा, 100 आ जाएगा। बस कटा लीजिए, अब आपका आंसर मिल गया। 100 से ये 100 कट जाएगा, ठीक है, 0 से ये 0 कट जाएगा, 8 से 80 कटेगा 10 बार में, और 10 का मल्टीप्लाई 12 से तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा 1200, क्योंकि एक जीरो यहाँ पर भी तो है, 12 एक कम 12 हो जाएगा, एक ये जीरो एक ये जीरो दो जीरो हो गए, बारह सौ रुपये में बेचना होगा तो उसे क्या होगा, 20% का लाभ होगा। पूछ रहा था कि वह से कितने बेचे, 20% का लाभ हो, 1200 में बेचेगा तो उसको 20% का लाभ हो जाएगा। कितने में बेचे दोस्तों, 1200 में। बी ऑप्शन हो गया आपके प्रश्न का सही आंसर। उम्मीद करूंगा कि सभी की समझ में अच्छे तरीके से प्रश्न आ गया होगा। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, किसी वस्तु को 5% हानि पर बेचने की अपेक्षा 10% लाभ पर बेचा जाए तो दुकानदार को 75 रुपये अधिक मिलते हैं, तो वस्तु का क्रय मूल्य कितना है? भाई इतना आसान प्रश्न है कि मैं बोलूं कि 5 सेकंड से ज़्यादा का वक्त इसमें बिल्कुल भी नहीं लगेगा, आप जब सीख जाएंगे तो। देखिए कैसे, कभी भी याद रखिए कि हमेशा अपेक्षा वाला प्रश्न कोई भी होगा, अपेक्षा दे रखा होगा या फिर अलावा दे रखा होगा कि 5% के अलावा 10% लाभ पर बेचा जाए या फिर अपेक्षा दिया जाएगा, ठीक है। उसमें क्या होगा, हानि की जगह लाभ पर बेचा जाएगा या लाभ की जगह हानि पर बेचा जाएगा। एक जगह हानि और एक जगह लाभ होगा, और जिसमें अपेक्षा वाला प्रश्न होगा तो क्या करेंगे, लाभ और हानि दोनों को जोड़ करके जो रुपए दिया गया उसमें डिवाइड कर देंगे। तो रुपए कितना दे रखा है, 75, लान लाभ और हानि दोनों को जोड़ेंगे, 10 और 5 कितना, 15, तो 15 से कितनी बार में कटेगा, 5 बार में, ठीक है। 15 25 75 हो गया, 5 बार में कट गया। अब क्या करना है इसमें, क्रय मूल्य पूछ रहा है ना कितना है, भाई क्रय मूल्य कितना होगा, 100% होगा। तो 5 का मान ये 15 से 75 को काटा 5, 100% का मान चाहिए तो 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 5 का 100 से मल्टीप्लाई कितना हो जाएगा, 500। ये आपका आंसर आ गया, 500 दे रखा है सी ऑप्शन में। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करूंगा कि सभी के समझ में प्रश्न अच्छे तरीके से आ गया होगा। क्रय मूल्य पूछ रहा है, क्रय मूल्य कितना होता है अपने आप में, 100%, तो 5 कमल पे 100 से कर दीजिए, ये तो आपका 5 निकल के आया, ये तो 1% का मान है, 100% का मान निकालना है तो 100 से मल्टीप्लाई कर देंगे, 500 आपका आंसर आ गया। सबकी समझ में प्रश्न अच्छे तरीके से आ गया। अब देखेंगे अगला प्रश्न।
अगला प्रश्न है, 150 रुपये में दूध खरीदा गया, उसे कितने रुपए में बेचा जाए कि 20% का लाभ हो। कितने में खरीदा गया? 150 रुपये में। बेचा कितने में जाए कि 20% का लाभ हो। कितने परसेंट का लाभ? 20 का लाभ। तो 20 लिखेंगे, परसेंट का मतलब आप जानते हैं क्या होता है, बटे में 100। बस कट गया, आंसर आ गया। आप कहेंगे सर आंसर आ गया। देखिए यहाँ पर थोड़ी गलती हो गई है समझने में। 150 रुपये में दूध खरीदा गया, 150 हमने लिख लिया। कितने रुपए में बेचा जाए कि 20% का लाभ हो। हमने 150 में खरीदा है, ये क्या हो गया हमारा कॉस्ट प्राइस, और हमें बेचना कितना है 20% के लाभ पर। अब 150 की चीज़ को 20 के लाभ पर बेचेंगे, मतलब 120 में बेचेंगे, ये तभी तो हमारा ये सेलिंग प्राइस होगा। ठीक है, अब क्लियर हुआ प्रश्न। कॉस्ट प्राइस हमारा 150 है, सेलिंग प्राइस कितना हो जाएगा 120, क्योंकि 20% के लाभ पर बेच रहे हैं। लाभ को क्या करते हैं, 100 में जोड़ करके लिखते हैं, भाई 100 में जोड़ करके लिखेंगे तो 120 हो जाएगा। अब इसे जब सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए दो जीरो से आपके ये दो जीरो कट जाएंगे, 15 कमल पे कर दो 12 से, 15 दूने का 30 का जीरो कैरी का 3, 15 कम 15 कैरी का 3 कितना 18, मतलब 180 हो जाएगा आपके प्रश्न का सही आंसर। वह उसे कितने रुपए में बेचेगा, 180 रुपये में बेचेगा। बी ऑप्शन हो गया आपके प्रश्न का सही आंसर। उम्मीद करूंगा कि सभी की समझ में प्रश्न बहुत अच्छे से आ गया, किसी को भी प्रश्न में कोई भी समस्या नहीं होगी। अब देखेंगे दोस्तों अगला प्रश्न। अगला प्रश्न है, एक व्यक्ति किसी वस्तु को 10% नुकसान के साथ 90 रुपये में बेचता है तो उसे वस्तु का क्रय मूल्य है। वस्तु का क्रय मूल्य, भाई जो भी वस्तु का क्रय मूल्य होता है, बार बार मैं बता रहा हूं, अपने आप में क्या होता है 100%। ठीक है, उसने क्या किया, 10% के नुकसान पर उसे बेचा। भाई 100% की चीज़ को जब आप 10% के नुकसान पर, मतलब 10% की हानि पर बेच रहे हैं, तो इसका मतलब कितने में बेच रहे हैं, 90% में। प्रतिशत में कितने बेच रहे हैं, 90% में, और रुपए में कितने बेच रहे हैं, 90 रुपए में। तो 90% का मान कितने के हो जाएगा, ये 90 रुपए के हो जाएगा। ठीक है, 90% का मान 90 रुपए के। आपको वस्तु का क्रय मूल्य बताना है, क्रय मूल्य मतलब 100% का मान। तो कैसे निकालेंगे, 90 ये डिवाइड में कितना आ जाएगा, 90 गुने कितना हो जाएगा, 100% का मान निकालना है तो 100 से मल्टीप्लाई। अब 90 से 90 कट जाएगा, बचेगा क्या आपके पास 100, तो 100 रुपये आपके प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा। वस्तु का क्रय मूल्य कितना है, 100 रुपये है। 100 कहाँ दे रखा है, बी ऑप्शन में दे रखा है। ये आपके प्रश्न का सही आंसर हो गया। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों सभी को प्रश्न बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, किसी को भी प्रश्न में कोई भी समस्या नहीं होगी। ठीक है दोस्तों, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।